हमें साथ यूग को जानना चाहिए प्रकासित वाक्य अध्याए एक वचन एक से बीस मैं उस प्रभु का दन्यवात करता हूँ जो हमें इस अंधकार्म यूग में आशा देता है हमारी आसा यह है कि प्रकासित वाक्य की पुस्तत में जो लिखा है उसके अनुसार सब कुछ प्रगट होगा और हमें विश्वास में प्रतिक्सा करनी होगी कि भविश्य पानी के सभी वचन पूरे होंगे प्रकासित वाक्य की पुस्तत पर बहुत कुछ लिखा गया है जबकि विद्वानों द्वारा सिध्धान्त और व्याक्याय प्रचूर मात्रा में है फिर भी एक ऐसे कारियों को पाना मुश्किल है जो वास्तों में अपने द्रश्टिकॉन में बाइबल पर आधारित है परमेश्र की कुरुपा से ही मैं प्रकासित वाक्य के वचन का अध्ययन और शोध करने में अन गिनत घंटे बिता कर इस पुस्तक को लिखने में शक्सम हूँ यहां तक कि जब मैं अभी बोल रहा हूँ मेरा रिदे प्रकासित वाक्य के सत्य से भर गया है जबकि मैंना इस पुस्तक के लिए अपनी टिपणिया और उबदेश तयार किये हैं, तब पवित्र आत्मा ने भी मुझे भर दिया है। तो यहाँ कोई आश्रे की बात नहीं है कि मेरा रिदेश स्वर्ग की आसा और हजार साल के राज्य की महिमा की बहुत आयत से भरा है। प्रकाशित वाक्य का वचन कितना महान है। परमेश्वन ने यहाँ ना को येश्व मसी की दुनिया दिखाई। येश्व मसी का प्रकाशित वाक्य इस आरंभिक वचन का क्या अर्थ है। प्रकाशित वाक्य के समय में पूरा होगा। इससे पहले कि हम प्रकाशित वाक्य के वचन में तलीन हो एक बात है जिसके बारे में हमें पहले से सुनिष्टित होना चाहिए। अर्थाथ हमें यहाँ पता लगाना चाहिए कि प्रकाशित वाक्य की भविश्यवानी का लिखित वशन प्रतिकात्मक है या तत्यात्मक प्रकाशित वाक्य की पुस्तत में जो कुछ भी लिखा गया है वहां निश्चित रूप से तत्यात्मक है क्योंकि उन दर्शनों के माध्यम से जिने युहना ने देखा था परमेश्व ने हमें विस्तार से बताया है कि संसार में क्या होने वाला है यह सच है कि कई विद्वानों ने प्रकाशित वाक्य की भविश्यवानियों पर विबिन, धर्म वेग्यानिक सिध्धानतों और व्याख्यावों को सामने रखा है यहां भी सत्य है कि इन विद्वानों का प्रयास प्रकाशित वाक्य के सत्य को अपनी सर्वोत्तम क्षंता से प्रगट करने का रहा है फेकिन इस तरह के कालपनी प्रस्तावों ने मसीह जगत को और अधिक नुक्सान पहुचाया है क्योंकि वे बाइबल की सचाई के अनुरुप नहीं थे और केवल भ्रम पैदा करते थे उदारन के लिए कई रुडिवादी विद्वानों ने तथाकती सास्तरवादी का समर्थन किया है यानि उनका दावा है कि कोई हजार साल का सामराज्य नहीं होगा परन्तु ऐसी राई बाइबल की सचाई से बहुत दूर है हजार साल का राज्य वास्तों में प्रकासित वाक्य के अध्याई 20 में दर्ज है या लिखा है कि संत ना केवल इस राज्य पर शासन करेंगे बल्कि एक हजार साल तक मसी के साथ भी रहेंगे दूसरी और अध्याई 21 में बताता है कि हजार साल के राज्यों के बाद संत नए स्वर्ग और नई पूर्थवी के वारिस होंगे और अनंतकाल तक मसी के साथ रहेंगे और शासन करेंगे ये सब तथ्य है बाइबल हमें बताती है कि इन सभी सत्यों को विश्वास्यों के दिलों में एक प्रतिक आत्मत पूर्थी के रूप में नहीं बल्कि इतिहास में एक वास्तविक पूर्थी के रूप में समझा जाएगा परन्तो आज के मसीयों को देखने पर हम पाते हैं कि उन्होंने बहुत से हजार साल के राज्य के लिए बहुत कम आसा रखी है क्या उनके इनकार के दावे सच थे क्या इसका यह मतलब नहीं होगा कि विश्वासयों के लिए परमेश्वर की प्रतिक या केवल खोकले सब्द होंगे यदि विश्वासयों की प्रतिक्सा करने वाला कोई हजार साल का राज्य नहीं होता नहीं नया स्वर्ग और नहीं पृत्वी होती तो उनका विश्वास जो येशु को अपने उधार करता के रूप में विश्वास करके बचाये गए हैं बेकार हो जाएगा समंदित नोट पर कई धर्मसास्त्री और सेवक आज दावा करते हैं कि प्रकाशित वाक्यों में भविश्यवानी की गई 666 का चिन्ह केवल प्रतिक आत्मक है लेकिन कोई गल्ती ना करे जब इस भविश्यवानी की पूर्तिका दिन आता है तो उन दुर्भाग्य पूर्णा आत्माओं का विश्वास जो इस तरह के जुठे दावों में विश्वास करते हैं रेत पर बने घर की तरह मिट जाएंगे जो लोग येश्व पर विश्वास करते हैं लेकिन बाइबल में उनके सामने प्रकट किये सत्य के वचन पर विश्वास नहीं करते हैं उनके साथ परमेश्वर का अविश्वास्यों के समान विवहार किया जाएगा इसका केवल यह अर्थ हो सकता है कि वे न केवल परमेश्वर के द्वारा दिये गए पानी और आत्मा के सुसमाचार को नहीं जानते हैं बलकि यह की पवीत्र आत्मा उनके रिदयों में वाज भी नहीं करता है यही कारण है कि उनके दिलों में हजार साल के राज्य या नए स्वर्ग और पुत्वी के लिए कोई आसा नहीं है इसकी परमेश्वर ने हमसे प्रतिगना की है यदि उन्होंने येशु पर विश्वास किया होता तो भी परमेश्वर के वचन की लिखित सचाई के अनुसार उस पर विश्वास नहीं करते थे प्रकासित वाक्य में जो लिखा गया है वहाँ परमेश्वर का वचन है जो हमें दिखाता है कि इस दुनिया में पूरी तरह से और जल्द ही क्या होगा प्रकासित वाक्य के अध्याई दो और तीन में एसिया की साथ कलिस्याओं के लिए चेताउनी के वचन को दर्ज किया गया है उनमें से साथ कलिस्याओं के लिए परमेश्वर्ती प्रसंसा और फटकार दोनों पाये जाते हैं विशेश रूप से परमेश्वन ने वादा किया था कि जीवन का मुगट उन्हें दिया जाएगा जो अपनी विश्वास योगता में बने रहते हैं और अपने कलेशों को दूर करते हैं इसका मतलब है कि अंत्र समय के सभी विश्वास योग की प्रतिक सामे निश्चित प्रकासित वाक्य का वचन संतों की सहादत उनके पुनरुथान और रैप्शर और हजार साल के राज्य और नए स्वर्ग और पृद्वी के वादे चे के बारे में है जो परमेश्वन ने उनसे किया था। प्रकासित वाक्य का वचन उन लोगों के लिए एक बड़ा आराम और आशिर्वाद हो सकता है जो अपनी सहादत के निश्विक्ता में विश्वास करते हैं लेकिन जो लोग इसमें विश्वास नहीं करते उनके लिए इसके पास बहुत कम आशा है इसलिए हम प्रकासित वाक्य में लिखे गए वाईदे के वचन और अंत के समय में उसके सत्य के वचन में अपने अटल विश्वास का पालन करके दिड़िता से रह सकते हैं प्रकासित वाक्य के वचन का सबसे महतो कुण व्यवहार संतों की सहादत पुनुरुथान और रैक्षर और एक हजार साल का राज्य और नयास्वर्ग और नई पृत्वी है यही कारण है कि प्रारम्भि कलीसया के लिए परमेश्वर का उद्देशय और अच्छा संतों को उनकी सहादत के साथ अंत तक अपने विश्वास की रक्सा करना था ऐसा इसलिए हैं क्योंकि परमेश्व ने इन सभी चीजों की योजना बनाई है कि उन्होंने सभी संतों को सहाधत की बात कही दूसरे सब्दों में परमेश्व ने हमें बताया है कि अंत के समय में सभी संथ अपनी सहादत के मादियम से मसी विरोधी पर वीज़े प्राप करेंगे प्रकासित वाक्य की पूरी किताब को समझने के लिए अधियाए एक से छे की पूरी समझ महत्वपोन है अधियाए एक को परीचे के रूप में वरनित किया जा सकता है जबकि अधियाए दो और तीन प्रारम भी कलिसया के संतों की सहादत की बाद करते हैं अधियाए चार हमें परमेश्व के सिहा संपर मसी के बैठने के बारे में बताता है अधियाई पांच हमें येश्व मसी के द्वारा पिता की योजना के बारे में बताता है और अधियाई छे उन साथ यूगों की चर्चा करता है जिने परमेश्व ने मनुष्य जाती के लिए निर्धारित किया है अधियाई छे को समझना विशेश रूप से महत्वपूना है क्योंकि यह आपके लिए संपूर्ण प्रकासित पाके की समझ का द्वार खुलेगा अधियाई छे को उन साथ यूगों के रूप रेखा के रूप में वर्नित किया जा सकता है जिने पिता ने येश्व मसी में मनुष्य जाती के लिए योजना बनाई है परमेश्वर की इस रूप रिखा में साथ यूगों के लिए देविय विधान पाया जाता है यसे परमेश्वर मनुष्य जाती के लिए लाएगा जब हम इन साथ यूगों को जानेंगे और समझेंगे तो हम यहाँ समझ पाएंगे कि हम अब इनमें से किस यूग में जी रहे हैं हम यह भी समझ पाएंगे कि पिले घोडे की यूग यानि आने वाले मसी विरोधी के यूग की विरुत प्रयास करने और उस पर विजय पाने के लिए हमें किस प्रकार के विश्वास की आवेशक्ता है जब पहली मौर खोली गई तो एक सफिद घोला निकला उसके सवार ने एक धनुस से धारन किया उसे एक मुकट दिया गया और वह विजय प्राप्त करने और जीतने के लिए निकला यहां सफिद गोडे पर सवार येश्व मसी को संदर्वित करता है जबकि तथ्य यहा है कि उसके पास धनुस था इसका मटलबे कि वहाँ शैतान के खिलाफ लड़ना और जीतना जारी रखेगा दूसरी सब्दों में कहें तो सफिद गोडे का यूग पानी और आत्मा के सुसमाचार के विजय को संदर्वित करता है जिसे परमेश्व ने पृत्वी पर अनुमती दी है और यहाँ यूग तब तक जारी रहेगा जब तक कि परमेश्व के सभी उद्दिश्य पूरे नहीं हो जाते दूसरा यूग लाल गोडे का यूग है यहाँ शैतान के यूग के आगमन को संदर्वित करता है इसमें सैतान लोगों के रिदयों को यूद करने पृत्वी से सांती छिनने और संतों को सताने के लिए धोखा देगा लाल गोडे के यूग के बाद काले गोडे का यूग आता है जब अकाल लोगों की आत्मा और सरीर दोनों पर प्रहार करेगा आप और मैं अब आत्मिक और भावतिक अकाल के इस यूग में जी रहे हैं जब इसके बाद निकट भविश्य में पिले घोड़े का यूग आएगा तो मसी वीरोधी उठ खड़ा होगा और उसके प्रकट होने से दुनिया घातक आपदाओं में गिराएगी। पिले घोड़े का यूग चौथा यूग है इस यूग में संसार सात तुरियों की विपतियों से ग्रसित होगा जहां एक तिहाई जंगल जल जाएंगे एक तिहाई समुद्र लहू में बदल जाएगा जहां एक तिहाई सुध पानी भी लहू में बदल जाएगा और सुर्य औ मुहर खोली तो मैंने वेदी के नीचे उनके प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी वद किये गये थे। और सुर्य कंबल के समान काला और पूरा चंद्रमा लहु के समान हो गया। और पहाडों और चट्टानों से कहने लगे हम पर गिर पड़ो और हमें उसके मुह से जो सिहासंग पर बैठा है और मेमने के प्रकोप से चिपालो। क्योंकि उनके प्रकोप का भयानक दिन आ पहुँचा है अब कौन ठहर सकता है। तो सात्वे युग में क्या होगा जो परमेश्व ने हमारे लिए निधारित किया है। इस अंतीम युग में परमेश्व संतों को अपना हजार साल का राज्य और नया स्वर्ग और नई पूत्वी देगा। तो फिर हम इन सात युगों में से किस युग में जी रहे हैं। लाल घोडे का युग बीतने के बाद जिसके दोरान दुनिया कई युद्धों से तबाह हो गई हम काले घोडे के युग में जी रहे हैं। प्रकासित वाक्य के सभी वचन नकारात्पक नहीं बलकि विश्वास्यों के लिए सकारात्मग भावना में लिखे गए हैं। प्रकासित वाक्य के वचन पर केवल अपनी व्याक्या और निराधार परिकलपनाय की पेशकस की है। इसलिए लोग और भी अधिक प्रमीत हो गया है। लेकिन हम सभी को परमेश्वर द्वारा निरधारी साथ यूगो को पहचानना चाहिए। और इस सत्य में गनान और विश्वास के साथ उसने हमारे लिए जो कुछ किया है उसके लिए उससे धन्यवाद और महिमा दे। संतों के लिए परमेश्वर की सभी योजनाए इन साथ यूगो की भीतर निरधारित और पूरी होती है। मुझे आसा हैं कि मेरी अब तक की चर्चा ने आपके प्रकासित वाके के परिच्वात्नमार्द की कुछ बुनियादी समझ को प्रदान किया। प्रकासित वक्य की पुस्तक के माध्यम से हम पाते हैं कि परमेश्वर की सुरुष्टी ने उन साथ यूगों की शुरुवात को चिनहित किया, जिने परमेश्वर ने ये सुमसी में पानी और आत्मा के सुसमाचार के साथ स्तापित किया था। इन साथ युगों को जानने से हमारी आस्था और मजबूत होगी और उन्हें जानने से हमें पता चलेगा कि काले घुड़े के युग में रहते हुए हम किस तरह की परिक्षाओं का इंतजार कर रहे हैं और इस आईसास के साथ हम विश्वास से जी सकेंगे। पहले नहीं देख सकते थे। जब परमेश्वर के सेवों को और संतों को सहादत के युग के करीब आने का एसास होगा तो उनका जीवन सभी गंदगी के साफ हो जाएगा क्योंकि जैसे ही उन्हें पता चलेगा कि वे पिले घुड़े के युग में सहीद होने के लिए तयार है उनकी रिदय तब भी तयार हो जाएंगे जब उन्हें इस समय का एसास नहीं होगा। हम सब उसी तरह सहीद होंगे जैसे प्राड़ाम भी कलीसया के संत सहीद हुए थे। आपको यह समझना चाहिए कि जब पिले घुड़े का युग आता है तो सच्चे विश्वास्यों के रैप्चर और स्वर्ग में प्रभू के साथ हमारी मुलाकात रैप्चर के साथ होगी। संतो की सहाधत के बाद हमारे परमेश्वर संतो को मृत्य से उठाएंगे और उन्हें स्वर्ग के विवाह भोज में ले जाएंगे। जब तक संतो का रैप्चर नहीं होगा तब तक इतनी पूरी तरह से नस्ट हो चुकी होगी कि वह लगबग निर्जन हो जाएगी एक तिहाई जंगल जल जाते हैं समुद्र नदिया और यहां तक की जरने भी लहू में बदल जाते हैं क्या आप ऐसी दुनिया में अब और अधिक समय तक जिना चाहेंगे संतों के पास सहादत में सामिल होने का और भी कारण होगा क्योंकि अब दुनिया के कई उम्मीद नहीं बची है क्या आप डर से कामते हुए ऐसी विरान दुनिया में रहना चाहते हैं गिल्कुल नहीं आन्ति में संतों की सहादत है और उसके बाद उनका पुनरुथान और रैक्षर और उनके पुनरुथान और रैक्षर के साथ हजार साल का राज्य और नए स्वर्ग और नई पृत्वी में परमेश्वर के साथ अनंत काल तक रहने की महिमा बाइबल हमें सपष्ट रुप से बताती है कि महान कलेश के माध्यम मध्यभाग के बाद यानि साथ साल की समय की अवधी में साड़े तीन साल में संत अपने विश्वास के साथ मसी विरोधी के खिलाव खड़े होने के लिए सहीद हो जाएंगे और इसके बाद उनका पुनरुथान और रेक्षर और मसी का दूसरा आग्मन होगा दूसरे सब्दों में महान कलेश के दौरान उनकी सहादत के बाद मसी की वापसी और संतों का पुनरुथान और रेक्षर होना है अब समय आ गया है कि आप ऐसे विश्वय उपर अधिक साउधानी से विचार करे क्या हम तब भी सही दो सकते हैं जब परमेश्वर द्वारा निर्धारित पीले घोड़े का यूग अभी तर्थ नहीं आया है बिल्कुल नहीं लेकिन कलेश पूर्वर रेक्षर का सिध्धान सिखाता है कि महान कलेश की सुरुआत से पहले सभी संतों को परमेश्वर द्वारा रेक्षर किया जाएगा और इस तरह के साथ कलेश मैंसे नहीं गुजरेंगे यहां द्रश्टीकों दावा करता है कि कोई सहाधत नहीं है और यहां विश्वास नहीं करता है कि संतों के लिए पिले घोडे का यूग आएगा यदि यहां कलेश पूर्वा रेक्षर का सिधान सत्य है तो प्रकासित वाके के अध्याय तिरा में कहे गए संतों की सहाधत का क्या आर्थ है यहां सपस्ट रुप से कहा गया है कि संत सहीध होंगे क्योंकि वे जिनके नाम परमेश्वर की जीवन की पुस्तक में लिखे गए है वे शैतान के सामने आत्म समर्पन नहीं करेंगे जो लोग कलेश के बाद के रेप्चर के सिधान को सिखाते हैं उनमें भी पिले घुडे का यूग और संतों की सहादत, पुनरुथान और रेप्चर की उचित समझ का अभाव है इस परिकलपना के अनुसार सभी विपतिया यानि सात तुरहिया और सात कटोरे समाप्त होने तक संत इस पृत्वी पर रहेंगे लेकिन प्रकासित वाकिया हमें स्पष्ट रूप से बताता है कि संतों का पुनरुथान और रेप्चर तब होगा जब अन्तिम स्वर्ग दुत्तुरही बजाएगा दूसरे सब्दों में परमेश्वर के करोद के सात कटोरे उंडिलने से पहले यही कारण है कि प्रकासित वाकिया उन लोगों के लिए बड़ी सांत्वना और आशिश का वचन है जो पानी और आत्मा के सूसमाचार में विश्वास करते हैं हजार साल के राज्य के लोगों के लिए किवल निराशा और भ्रम लेकर आया है और यहां सत्य नहीं है हमारे प्रभू ने अपने सिश्यों से जो वादा किया था कि संतों को पांच या दस हज सहरों पर सासन करने का अधिकार दिया जाएगा वही वास्तों में हजार साल के राज्य में होगा आपको याद रखना चाहिए कि क्लेस के पहले रैप्शर, क्लेस के बाद पस्षात रैप्शर और हजार साल के राज्य के सिधान जैसे कालपनिक धारनाए निराधार दावे हैं जो विश्वास्यों के लिए केवल अविश्वास और भ्रम लाते हैं तो फिर परमेश्वर ने हमें प्रकासित वाके की पुस्तक्यों दी उसने हमें साथ यूगों के माध्यम से अपनी भविश्यवानी दिखाने के लिए और जो येश्यू के सिश्य बन गए हैं उन्हें स्वर्ण की सच्ची आसा देने के लिए हमें प्रकासित वाक्य का वशन दिया यहां तक कि अभी भी चीजे परमेश्वर की योजना की अनुसार हो रही है अब हम जिस यूग में जी रहे हैं वह काले घोडे का यूग है अधिकार के तहत एकी कृत और एक जूट हो जाएगी येश्यू के सिश्यों को अभी से तयारी करनी चाहिए और अपने विश्वास के साथ पीले घोडे के यूग के आगमन का सामना करने के लिए तयार रहना चाहिए